Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे fourth standard EVS 2 lesson no 9। तो स्टूडेंट, अगर अभी तक आपने Swati's classes चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आपको EVS 1 and EVS 2 के सारे वीडियोस की प्लेलिस्ट इस चैनल पे मिल जाएगी। तो देखिए, प्रीवियस वीडियो में हमें नाइन्थ लेसन जो है Pratapgad makes History, इसका हाफ पार्ट हमने देख लिया था। तो जो रिमेनिंग पार्ट है वो हमें आज इस, अ, video में देखना है। तो चलिए देखते हैं, हम यहाँ तक आ चुके थे। The meeting place, the Machi on Pratapgad was chosen as the meeting place. तो यहाँ पे जो अफजल खान एंड शिवाजी महाराज की जो मीटिंग होने वाली थी, इसकी प्लेस उन्होंने डिसाइड कर ली थी। कहाँ पे? माची ऑन Pratapgad. जो Pratapgad की माची थी वहाँ पे उनको क्या करना था, अ, उनकी मीटिंग करनी थी। तो देखो यहाँ पे आपको पिक्चर भी दिख रहा है कि किस तरीके का, अ, किला दिख रहा है। देखो Pratapgad ये इस तरीके से किले होते थे, बड़े-बड़े वैलीज के ऊपर, हिल्स के ऊपर ऐसे क्या होते थे, किले होते थे उस टाइम। तो देखिए नेक्स्ट पेज पे हम देखेंगे यहाँ पे और date and time was fix. तो यहाँ पे, अ, शिव-, शिवाजी महाराज एंड अफजल खान, इन्होंने क्या किया था, डेट एक दिन और उनका टाइम फिक्स कर लिया था। It was agreed that each one would be accompanied by a servant and follow by 10 bodyguards at a distance. तो यहाँ पे उन्होंने, अ, दोनों तरफ से उन्होंने क्या किया था कि हम साथ में सिर्फ कुछ सर्वेंट को लेके आएँगे हमारे एंड 10 बॉडीगार्ड्स साथ में लाएँगे, और वो भी कहाँ पे थोड़े से डिस्टेंस पे खड़े रहने वाले हैं, साथ में कोई लाएगा नहीं। A special road was constructed for the convenience of the Khan and a big shamiana put up for the meeting. तो यहाँ पे शिवाजी महाराज ने क्या किया कि अफजल खान को ऊपर आने के लिए एक स्पेशल रोड उनको बना दिया, जैसे कि उन्हें चाहिए था, रोड बना दिया, और जहाँ पे मीटिंग होने वाली थी वहाँ पे एक शामियाना उन्होंने खड़ा कर दिया था। Every move of Shivaji was mark by great caution. तो यहाँ पे शिवाजी महाराज ने जो डिसाइड किया था कि अफजल खान के साथ हमें मीटिंग करनी है, लेकिन हर एक स्टेप जो था उनका, हर एक मूव जो थी, ये पूरी तरीके से सोच समझ के वो कर रहे थे। He divided his army into small units. तो यहाँ पे उन्होंने क्या की, जो भी उनकी आर्मी थी उसको स्मॉल यूनिट्स मतलब छोटे-छोटे ग्रुप्स में बांट दिया। Each unit was told where to hide and when and how to act. तो हर एक जो उनका यूनिट था, हर एक ग्रुप को उन्होंने पहले से ही बोल के रखा था कि उनको कहाँ पे छुप के बैठना है एंड कब उनको और कौन सा एक्ट करना है, ये पूरी तरीके से समझा दिया था। He took every measures for safety and left nothing to chance. तो यहाँ पे पूरी तरीके से उन्होंने अपने सेफ्टी का ध्यान रखा था, अपने लोगों का ध्यान रखा था कि कोई भी ऐसा काम हमें नहीं करना है जिसके कारण, अ, हमारे स्वराज्य को क्या हो सकता है, खतरा हो सकता है। Many of his adviser try to disuse, dissuade him from meeting the Khan. तो यहाँ पे उनके जो एडवाइज़र थे उनके साथ उन्होंने काफ़ी समझाने की कोशिश की कि उन्हें अफजल खान के साथ मीटिंग नहीं करनी है। The Khan's word could not be trusted. तो अफजल खान ऐसा इंसान नहीं है कि उसके बातों पे विश्वास किया जा सके। But Shivaji brush aside this advice and decided to meet the Khan as arrange. लेकिन शिवाजी महाराज ने यहाँ पे किसी की भी बात नहीं सुनी। उन्होंने सोच लिया था कि खान के साथ हमें मीटिंग करनी है और मीटिंग के लिए उन्हें, उन्होंने सारी अरेंजमेंट कर दी थी। बिफोर द मीटिंग, तो मीटिंग में जाने से पहले उन्होंने क्या क्या किया ये हमें देखना है। On the day of the meeting Shivaji visited Bhavani's temple in the morning and took darshan. तो जिस दिन मीटिंग थी उस दिन जल्दी उठ के शिवाजी महाराज ने क्या किया, जो माता भवानी का मंदिर था वहाँ पे सुबह सुबह गए और माता का दर्शन लिया। Soon after he started putting on his ceremonial clothes. तो जैसे कोई सेरेमनी होती है, प्रोग्राम होती है, उसी तरीके से उन्होंने क्या किया, कपड़े पहने। He wore his salwar and a coat of mail. तो कोट ऑफ मेल उन्होंने क्या किया, पहना। Over the coat of mail he wore a kurta and a flowing robe. तो यहाँ पे उन्होंने क्या किया, जो कोट ऑफ मेल था उसको पहले अंदर से पहन लिया, उसके ऊपर से उन्होंने अपना कुर्ता पहना और फ्लोइंग रोब जो होता है उसको आ, मतलब पहन लिया। On his head he place the zireh top. Zireh top क्या होता है, एक तरीके का हेलमेट होता है जिसे लोग क्या करते थे जब युद्ध में लड़ाई के लिए जाते थे इसको पहन के जाते थे। And tie a mandil around it. तो जो शिवाजी महाराज थे वो जो हमेशा पहनते थे अपने सर के ऊपर जो मंडिल थी उन्होंने उसके ऊपर पहन लिया। He fitted वाघनख on on to the fingers of his left hand. उन्होंने अपने लेफ्ट हैंड में क्या किए, वाघनख जिसे बोलते हैं, अपने हाथों में पहन लिया। Hidden inside the left sleeves was a bichwa. और उन्होंने क्या किया, अपने लेफ्ट जो स्लीव्स थी, ड्रेस की जो स्लीव्स थी उसके अंदर बिचवा मतलब एक चाकू की तरह होता है, उसको छुपा लिया था। एंड ही, यहाँ पे आपको पिक्चर भी दिखाई दिए है, उसको देख लो पहले तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए यहाँ पे कोट ऑफ मेल इस तरीके का कोट रहता था जिसे लोग क्या करते थे जब लड़ाई पे जाते थे ये लोग तो पहन के जाते थे। उसके बाद जीरे टोप उन्होंने पहना जिसे हेलमेट भी बोलते हैं हम लोग, तो इस तरीके का जीरे टोप अपने सर में उन्होंने पहन लिया और उसके ऊपर जो हमेशा का उनका रहता था जीरे टोप उसको पहना। उसके बाद वाघ नख इस तरीके के आ, होता है, ये दिखता है, उसको अपने हाथ में उन्होंने पहन लिया। और बिचवा मतलब इस तरीके का एक चाकू होता है, एक टाइप का चाकू, इसको भी उन्होंने क्या किया था, अंदर छुपा लिया था। और ये दांडपट्टा, इसे बोलते हैं दांडपट्टा। He carried the dandpatta in his hand. तो ये जो दांडपट्टा दिख रहा है ये उनके हाथ में था। He was now ready to face the Khan. अभी वो पूरी तरीके से तैयार हो चुके थे अब आ, खान से मिलने के लिए। All the sardars were waiting outside. तो सारे जो सरदार्स थे उनका वेट कर रहे थे बाहर। Shivaji turn to them and said. Shivaji Maharaj पूरी तैयारी के साथ आए, उनके पास गए और उन्होंने बोला, friends each one of you must carry out the duties assign to you. तो उन्होंने बोला कि फ्रेंड्स, दोस्तों, यहाँ पे आपको जो जो काम मैंने दिया है उस काम के जो काम आपको मिला है वो अच्छे से आपको करना है। I am sure the goddess Bhavani will see that we succeed. तो यहाँ पे जो माता भवानी है ये ज़रूर देखेंगी कि हमें इसमें सक्सेस मिल जाए। But if thing go wrong and I am kill, do not lose heart, install Sambhaji on the gadi. तो उन्होंने ये भी बोल दिया कि अगर यहाँ पे कुछ गलत होता है, अगर मैं मारा जाता हूँ तो आप लोग भरोसा या हिम्मत अपनी टूटने मत देना।
यहाँ पे मेरे बाद आप क्या करो, संभाजी संभाजी महाराज कौन थे? शिवाजी महाराज के बेटे थे। तो मेरे बाद संभाजी को अपने गादी में बिठा देना and follow the commands of माँ साहेब। माँ साहेब मतलब यहाँ पे कौन? शिवाजी महाराज की जो माता थी, जीजा माता, उन्हें माँ साहेब कहा जाता था। तो अगर मैं नहीं रहूँगा तो संभाजी महाराज को आप गादी पे बिठा देना और माँ साहेब जो भी आपको आदेश देगी उनको मानना। Fight for Swaraj and extend its boundary. तो मेरे बाद भी आप लोग क्या करो, स्वराज के लिए लड़ो, हमारे जो साम्राज्य है इसको, उसकी बाउंड्रीज को, साम्राज्य को और भी बढ़ाओ। मेक द सब्जेक्ट हैप्पी, और हमारी प्रजा को खुश रखो। I shall go now to meet the Khan, और अभी मैं चलता हूँ खान को मिलने के लिए। He was accompanied by his vakil Pantaji Gopinath and ten bodyguards including Jivaji Mahala, Sambhaji Kavji, Yesaji Kank, Krishnaji Gaikwad, Siddi Ibrahim and others. तो यहाँ पे वो अभी चल दिए थे खान को मिलने के लिए। तो उन्होंने अपने साथ अपना जो वकील थे पंताजी गोपीनाथ उनको साथ में लिया और जो टेन बॉडीगार्ड उन्होंने जैसे डिस्कस किया था दोनों ने, खान और शिवाजी महाराज ने, कि अपने साथ दस बॉडीगार्ड को या रक्षक उनके लेके आ सकते हैं। तो इस तरीके से वो मीटिंग करने के लिए चल पड़े। When Shivaji reached the Shamiana, he saw that the Khan had already arrived. तो जब शिवाजी महाराज शामियाने तक पहुँचे तो उन्होंने देखा कि खान ऑलरेडी वहाँ पे आ चुका था। He was busy planning his future moves. तो वो वहाँ पे प्लान कर रहा था कि उसे आगे क्या क्या करना है। Standing by his side was an armed soldier Bada Sayyid by name. तो उसके साइड में एक उसका सोल्जर मतलब सैनिक वहाँ पे खड़ा था जिसका नाम था बड़ा सैयद। He was highly skilled in the use of Dandpatta. तो ये जो बड़ा सैयद था ये स्किल uh, किसमें था, ये दांडपट्टा उसे काफ़ी अच्छे से चलाना आता था। Shivaji came to the entrance of the shamiana but on seeing Bada Sayyid he stop and would not proceed further. तो जैसे ही शिवाजी महाराज शामियाने के एंट्रेंस पे आए, उन्होंने देखा कि वहाँ पे बड़ा सैयद भी है, तो वो वहीं पे स्टॉप हो गए और आगे बिल्कुल भी नहीं गए। The Khan asked Shivaji's vakil why Shivaji stood at the entrance instead of coming in. तो उस टाइम खान ने क्या किया, शिवाजी महाराज के जो वकील थे उनके साथ उनसे पूछा कि शिवाजी महाराज वहाँ पे एंट्रेंस पे ही क्यों खड़े हो गए, अंदर क्यों नहीं आए। सो, यहाँ पे देखिए आपको पिक्चर भी दिखाई देगा कि इस तरीके का शामियाना लगा हुआ था और ये जो बड़ा सा आपको दिख रहा है ये कौन है, यहाँ पे खान है और ये कौन है, शिवाजी महाराज है। तो इस तरीके का शामियाना था जहाँ पे उनकी मीटिंग प्लेस हुई, आ, मी, मीटिंग हुई थी, शिवाजी मीट्स अफजल खान। तो यहाँ पे उनका मीटिंग इस तरीके से हुआ था। द वकील सेड, तो इस पे वकील ने क्या कहा, he is afraid of Bada Sayyid, please ask him to go away. तो यहाँ पे शिवाजी महाराज के जो वकील थे उन्होंने क्या आंसर दिया कि बड़ा सैयद वहाँ पे खड़ा है, ये देख के शिवाजी महाराज डर गए हैं, तो आप क्या कीजिए, उनको जाने के लिए यहाँ से बोल दीजिए। तो एक्चुअली में शिवाजी महाराज डरे थे क्या? नहीं, उनको पता था कि ये अफजल खान वहाँ पे चाल कर सकता है, इसके लिए उनके वकील ने ये बोल दिया। Bada Sayyad move away the Shivaji step in. जब बड़ा सैयद वहाँ से निकल गया तो शिवाजी महाराज अंदर आ गए। The Khan got up and said, come Shivaji Raje, let us embrace each other as a mark of our friendship. तो यहाँ पे अफजल खान ने क्या बोला कि शिवाजी महाराज आ जाओ, हम गले मिलते हैं, दोस्ती अब हमारी क्या होने वाली है, दोस्ती होने वाली है, तो दोस्ती के रिश्ते पे हम क्या करेंगे अभी, एक दूसरे के गले मिलेंगे। The struggle with the Khan. Shivaji Maharaj courteously took a step forward and the Khan took him in his embrace. तो यहाँ पे Shivaji Maharaj cautiously took a step forward. तो यहाँ पे उन्होंने पूरी कॉशन की तरह, मतलब एक समझ से, सावधगिरी से उन्होंने क्या किया, अपना एक एक स्टेप बढ़ाना स्टार्ट किया खान की तरफ। Now compare to the giant Khan Shivaji was short. तो आप पिक्चर में भी देख सकते हो अफजल खान कैसे दिख रहा है, देखो आपको एक लंबा चौड़ा आदमी दिखेगा, लेकिन शिवाजी महाराज कैसे दिख रहे हैं उनके सामने काफ़ी शॉर्ट दिख रहे हैं। तो यहाँ पे उन्होंने गले मिलने के लिए बोला, he reach only as far as the Khan's chest. तो शिवाजी महाराज की जो हाइट थी वो कहाँ तक पहुँच रहे थे, सिर्फ अफजल खान के चेस्ट तक, सिर्फ छाती तक ही पहुँच पा रहे थे, इतनी ही उनकी हाइट थी। At the same moment the Khan held Shivaji neck in his iron grip and stab him on the side with his dagger. तो यहाँ पे उसने क्या कर दिया, उसी टाइम अफजल खान ने उनको जब गले मिलाने की कोशिश की तो ज़ोर से उनका जो गला था अपने हाथों के नीचे दबाया और जो छुरा उसने उसके पास था, जो कटार हम बोलते हैं, छुरा जो होता है, उससे उनको मारने की कोशिश की। It tore apart Shivaji's robe but the coat of mail underneath save him. तो देखिए यहाँ पे उन्होंने क्या किया था, जैसे हमने देखा कोट ऑफ मेल जो उन्होंने कोट पहना था लड़ाई पे जाने के टाइम जो लोग पहनते थे, वो उन्होंने क्या किया था, अपने ड्रेस के अंदर पहन लिया था। तो यहाँ पे जैसे ही अफजल खान ने उसको उनको छुरा खोपा उनके पेट में, तो क्या हुआ, उनके जो कपड़े थे वो तो फट गए, लेकिन जो कोट ऑफ मेल उन्होंने पहना था इसके इसके कारण वो बच गए। Shivaji knowing that the Khan was trying to kill him. Shivaji Maharaj को पहले से ही पता था कि अफजल खान उनको मारने की कोशिश ज़रूर करेगा। Quickly thrust the Wagnak in the Khan's stomach. तो उन्होंने जैसे ही उन्हें लगा कि ये मारने की कोशिश कर रहा है, उस उसी टाइम क्विकली सडनली उन्होंने क्या किया, जो वागनक उन्होंने अपने हाथों में पहना था जोर से खान के पेट में घुसा दिया। Drawing out the bichwa with his right hand. जो लेफ्ट हैंड के स्लीव्स में उन्होंने बिचवा, जो छुरा उन्होंने भी छुपा के रखा था, उसको उन्होंने राइट हैंड से बाहर निकाला।
And he drove into the Khan stomach और खान के पेट में घुसा दिया। And tore apart his guts तो पूरी तरीके से उनके पेट में घुसा के उनको मार दिया, खान को मार दिया। The wounded Khan fell down तो पूरी तरीके से खान यहाँ पे ज़ख्मी हुआ और ज़ख्मी होके नीचे गिर गया। खान्स वकील Krishnaji Bhaskar came forward and attack Shivaji with his sword. तो जैसे ही जो अफजल खान का भी वकील उन, उसके साथ था कृष्णाजी भास्कर, उसने जब ये देखा कि शिवाजी महाराज ने खान को मारा तो उसी टाइम उसने क्या किया, शिवाजी महाराज पे अटैक बोल दिया और स्वॉर्ड अपनी तलवार लेके अटैक करने के लिए आ, आ गया। But Shivaji killed him with one stroke of the patta. लेकिन जैसे कि उनके पास अपना दान पट्टा था तो एक ही स्ट्रोक से उन्होंने क्या कर दिया, उसे भी मार दिया। When Bada Sayyid heard the shouts and noise he rushed into the shamiana. तो जैसे ही बड़ा सैयद जो बाहर गया था उसने सुना, आवाज़ सुनी, उसने चीखने चिल्लाने की आवाज़ सुनी शामियाने से, तो वो भी भागता हुआ आया। As he was about to strike Shivaji, Jivaji Mahala came between them and kill Bada Sayyid with one stroke. तो जैसे ही ये बड़ा सैयद भाग के आया, उसने शिवाजी महाराज को मारने की कोशिश की। जैसे ही वो मार रहा था उसी टाइम जो जीवाजी महाराज शिवाजी महाराज के साथ आए थे, उन्होंने क्या किया, उनको बचा लिया। एक ही स्ट्रोक से उन्होंने बड़ा सैयद को भी मार गिराया। बड़ा सैयद विथ वन स्ट्रोक, तो उसे मार दिया। Because of Jiva Shiva was save became a common saying afterwards. तो उसके बाद से ही लोग बोलने लगे कि जीवा था इसके लिए शिवा बच गया, तो ये सब लोग बोलने लगे। Sambhaji Kavji display great bravery in this conflict. तो संभाजी कावजी ने भी यहाँ पे एक अच्छा काम किया था। The rout of the Afzal Khan army. तो अफजल खान तो मारा गया लेकिन उसके आर्मी का क्या हुआ ये हमें देखना है। Thus with triumph Shivaji went up to the fort. तो ये सब बातें होने के बाद शिवाजी महाराज कहाँ पे गए, किले के ऊपर गए। The gun boom and gave the signal. तो उन्होंने वहाँ पे अपने लोगों को सिग्नल दिया जो चुप के बैठे थे। On the instant Shivaji troops came out of their hiding and attack the Khan's army. तो जो छोटे छोटे यूनिट उन्होंने बना के हाइड कर दिए थे, छुपा के रखे थे, लोगों को समझा के रखा था कि जैसे ही कोई सिग्नल आपको मिलेगा तो आपको क्या करना है, खान की जो आर्मी है उस पर अटैक बोल देना है। The Khan's army was completely unprepared. तो यहाँ पे खान की फैमिली, खान की जो आर्मी थी वो बिल्कुल भी प्रिपेयर नहीं थी कि किसी तरीके का अटैक उनके ऊपर होने वाला है। So completely unprepared for the attack and was caught in a difficult terrain. तो यहाँ पे पूरी तरीके से, बुरी तरीके से वो क्या हो चुके थे, फंस चुके थे, क्योंकि उन्हें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि इस तरीके से उन पे अटैक होगा। They could not even run away to save their life. तो उनको इतना भी टाइम नहीं मिला सोचने के लिए कि अपनी जान बचाने के लिए वो उधर से भाग सकते हैं, तो वहीं पे अटक गए थे। The Maratha troops chase them in hot pursuit and destroy the whole of the Khan's powerful army. तो यहाँ पे जो मराठा थे, मराठा लोग जो चुप के बैठे थे, उन्होंने यहाँ पे पूरी तरीके से खान की जो पावरफुल आर्मी थी उसको डिस्ट्रॉय कर दिया था।
फजल खान अफजल खान सन। तो जो फजल खान था ये किसका बेटा था? अफजल खान का। Who escape with a great difficulty reach Bijapur. तो ये फजल खान जो था अफजल खान का बेटा, ये वहाँ से छूट के बड़ी डिफ़िकल्टी से वहाँ से कैसे करके वो छूटा और फिर बीजापुर पहुँचा। His account of the disastrous campaign spread gloom over the whole of Bijapur. Shivaji thus humbled the most powerful sardar of the Bijapur court. His fame spread everywhere. तो ये सब जो बातें हुई, ये जब अफजल खान को शिवाजी महाराज ने मारा, तो ये पूरी चीज़ें कहाँ पे फैल चुकी थी? अभी बीजापुर के कोर्ट तक पूरी तरीके से फैल चुका था कि किस तरीके से उन्होंने कारनामा किया है। The songs of his exploits were heard in in the hills and valley of Sahyadri. तो उनकी जो शूरता थी, वीरता थी, इनके जो गाने थे अभी बजने लगे थे हर जगह पे और लोग उनका नाम लेने लगे थे। तो देखिए स्टूडेंट, किस तरीके से यहाँ पे शिवाजी महाराज ने अपने शक्ति से नहीं लेकिन अपने युक्ति से, अपने दिमाग से उन्होंने चालाकी दिखाकर अफजल खान को यहाँ पे मार गिराया था। स्टूडेंट, आई थिंक आपको ये video अच्छी लगी हो। अगर आपको video पसंद आए तो लाइक करें, शेयर कीजिए, अपने जो फोर्थ स्टैंडर्ड के फ्रेंड्स होंगे उनको भी video शेयर कीजिए और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए।